हेलो, आज के इस वीडियो में मैं आपको थड़ AC और स्लीपर क्लास में अंतर दिखाने वाली हूँ जिसको रेलवे की भाषा में AC 3 टियर और स्लीपर क्लास करते हैं मैं दोनों के किराए में अंतर भी दिखाऊंगी और ये भी दिखाऊंगी कि दोनों कोच कैसा दिखता है मैं आपको इसका वाश्रूम भी दिखाऊंगी तो फिर शुरू करते हैं आज को वीडियो मैं हूँ रश्मी और आप देखरो रश्मी ट्राइबल ब्लॉग सबसे पहले मैं आपको थड एसी दिखाऊंगी उसके बाद मैं आपको सिलिपर कोच दिखाऊंगी और ये है थड एसी कोच इस कोच की बनावट बिल्लकुल सिलिपर क्लास की तरह होती है बस इसमें कुछ चीजे थोड़ी अलग होती है जैसे इसमें खिडकी नहीं होती है और इसमें पंखे भी नहीं होते हैं क्योंकि ये फुली AC होता है नए थड़ AC कोच में हर बर्थ में एक बर्थ रीडिंग लाइट होता है हर एक कमपार्टमेंट में एक आयना लगा हुआ होता है मैं थड़ AC कोच का इंसाइड व्यू दिखा रही हूँ एक कमपार्टमेंट में एक तरफ तीन बर्थ होते हैं और दूसरी तरफ भी तीन बर्थ होते हैं और सामने में दो बर्थ होते हैं कुल मिला के एक कमपार्टमेंट में आठ बर्थ होते हैं ये मैं आपको वाटर बोटर होल्डर दिखा रही हूँ अब मैं आपको एक भरा हुआ कमपार्टमेंट दिखा रही हूँ ताकि आपको पता चल सके कि हर एक बर्थ पर सभी लोग आ जाने के बाद थड़ एसी कोच कैसा दिखता है अब मैं आपको सिलिपर क्लास दिखाती हूँ सिलिपर कोच तो आप सब ने लगभग देखा ही होगा फिर भी मैं एक जलक आपको दिखा देती हूँ इसमें खिड़की होते हैं जिससे आप बाहर से फल्फ्रूट खरीश सकते हो और कोल्डरिक खरीश सकते हो ताजी ठंडी हवा ले सकते हो हारे कमपार्टमेंट में तीन तीन पंखे लगे होते हैं सिलीपर क्लास में लोग अपने जूते चपल को पंखे के उपर रख देते हैं ताकि इधर उधर न हो जाए इसमें आप दरवाजे के पास आके ठंडी हवा का आनन ले सकते हो हर कमपार्टमेंट में मोबाई चार्जिंग पॉइंट लगा हुआ होता है मैं आपको साइड अपर बर्थ पे चड़ के दिखा रही हूँ इस पे चड़ना तो थोड़ा मुस्किल है लगभग 1400 किलोमीटर का किराया सिलिपर का 635 रुपे है और थाड एसी का 1645 रुपे दोनों के किराये में बहुत ही अंदर होता है अब मैं आपको सिलिपर क्लास का ट्वालेट दिखा रही हूँ इसमें साफ सपाई की थोड़ी कमी रती है लेकिन आने वाले समय में आप सिकायत करके इसे साफ करवा सकते हो उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और लाइक का बटन प्रेस कर दिया होगा अगर आपको ऐसे ही जानकारी भरी वीडियो देखना है तो अभी मेरे चानल को सब्सक्राइब कर लीजिए वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद आपका दिन शुभ हो और आप खुश रहे मगन रहे आनन्द रहे और इसी तरह मेरा वीडियो देखते रहे तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में